हे दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आपके YouTube channel Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे YouTube channel Job India को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। जी हाँ दोस्तों, आज है 30 अगस्त। आज की दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त तीन बड़ी खबर निकल के आ रही है, जिसकी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, स्वास्थ्य विभाग न्यूज़ 2022 आज की डेट में तीन बड़ी अपडेट, 15 नर्सों का वेतन काटा, कई का मानदेय रोका गया। SGPGI लखनऊ से दोस्तों बड़ी खबर निकल के आ रही है, जिसकी जानकारी दोस्तों सबसे पहले आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। यह दोस्तों SGPGI लखनऊ से बड़ी खबर है कि 15 नर्सों का वेतन काटा, कई का मानदेय यहाँ पे दोस्तों रोका गया है, जिसकी जानकारी देंगे। इसके साथ ही दोस्तों दूसरी बड़ी खबर निकल के आ रही है, KGMU डॉक्टरों ने बांधी काली पट्टी। जी हाँ, KGMU के डॉक्टरों ने शुरू किया आंदोलन। यह दोस्तों दूसरी बड़ी खबर निकल के आ रही है, जिसमें दोस्तों KGMU से बड़ी अपडेट निकल के आ रही है और सैलरी के बारे में भी दोस्तों यहाँ पे अपडेट निकल के आ रही है। इसके साथ ही KGMU डॉक्टरों ने बांधी काली पट्टी, ओपीडी सेवा ठप करने की यहाँ पे चेतावनी। तो ये दूसरी बड़ी खबर है। इसके साथ ही दोस्तों इस वीडियो में तीसरी बड़ी खबर निकल तीसरी बड़ी खबर दोस्तों फार्मासिस्ट के लिए निकल के आ रही है, जिसकी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। आप लोग यहाँ पे दोस्तों देख सकती हो, महानिदेशक का घेराव करेंगे डिप्लोमा फार्मासिस्ट। तो दोस्तों इस वीडियो में तीन बड़ी खबर की जानकारी आज इस वीडियो में देने वाले हैं। तो अभी आपने दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि दोस्तों उत्तराखंड और लखनऊ से यह तीन बड़ी अपडेट इस वीडियो में देंगे। तो चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले दोस्तों न्यूज़ पर। देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ कि कैसे आप लोगों को दोस्तों न्यूज़ यहाँ पे चेक करना है। तो देखिए यहाँ पे देखिए Amar Ujala e paper, Lucknow city, my city reporter, मंगलवार 30 अगस्त 2022, पेज नंबर टू पर दोस्तों जैसे आप लोग आओगे तो यहाँ पे देखिए KGMU के डॉक्टरों ने शुरू किया आंदोलन। तो ये दोस्तों बड़ी अपडेट है। चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे नर्स के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों हिंदुस्तान ई पेपर आज है 30 अगस्त मंगलवार, जाके आप लोग पूरी न्यूज़ यहाँ पे देख सकती हो। आज की डेट में दोस्तों लखनऊ हिंदुस्तान ई पेपर में आपको पूरी न्यूज़ मिल जाएगी। पंद्रह नर्सों का वेतन काटा, कई का मानदेय दोस्तों रोका गया है। परेशानी लखनऊ पीजीआई में आउटसोर्स कर्मचारियों की पूरी हाजिरी होने के बावजूद पंद्रह नर्सेज का पाँच पाँच दिन का मानदेय काट लिया, जबकि 25 लैब एक्सरे टेक्नीशियन का मानदेय रोक दिया गया है। कंपनी का तर्क है कि बायोमेट्रिक हाजिरी नहीं लगी, इस दशा में मानदेय काटा गया है। आउटसोर्स कर्मचारियों की दो जगह हाजिरी लगाने की व्यवस्था यहाँ पे दोस्तों है। एक नर्स कोविड वार्ड में ड्यूटी कर रही थी, उसका भी मानदेय काट लिया, जबकि सभी ने हाजिरी लगाई थी। कर्मचारी दो जगह हाजिरी लगाने जा रहे हैं, इससे बद इंतजामी हो रही है। आरोप है बायोमेट्रिक की सुविधा कुछ ही जगह है, ऐसे में कर्मचारियों को हाजिरी के लिए दो जगह भागना पड़ता है।
इसके साथ ही दोस्तों मानदेय काटने पर संयुक्त आउट कर्मचारी संघ के महामंत्री सच्चिदानंद मिश्रा ने कहा, विभाग में हाजिरी लगाने की सुविधा होनी चाहिए। तो यह दोस्तों आज की देखिए बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। आप लोग यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन देख सकते हो कि जो आउटसोर्स कर्मचारी हैं, जो नर्स हैं और जो टेक्नीशियन है, उन्होंने यहाँ पे दोस्तों देखिए ड्यूटी करने के बावजूद जो है पाँच पाँच दिन की इनकी सैलरी काटी गई है। बाकी इस न्यूज़ को दोस्तों आप लोग अच्छे से चेक कर लो। चलिए दूसरी बड़ी खबर देखते हैं। दूसरी बड़ी खबर दोस्तों आप लोग यहाँ पे देखोगे तो हिंदुस्तान ई पेपर से दोस्तों निकल के आ रही है। हिंदुस्तान ई पेपर न्यूज़ यहाँ पे है, KGMU डॉक्टरों ने बांधी काली पट्टी, ओपीडी सेवा ठप करने की चेतावनी, पीजीआई के समान वेतन देखिए ये बड़ी अपडेट है। KGMU की तरफ से धरना धरना किया जा रहा है। KGMU के डॉक्टर जो है धरना दे रहे हैं और बोल रहे हैं कि पीजीआई के समान वेतन भत्तों की मांग को लेकर KGMU के डॉक्टरों ने विरोध शुरू कर दिया। सोमवार को डॉक्टरों ने काला फीता बांधकर विरोध प्रदर्शन किया। KGMU शिक्षक संघ की अगुवाई में आंदोलन शुरू हुआ। संघ के अध्यक्ष डॉक्टर के के सिंह समेत अन्य पदाधिकारी सबसे पहले कुलपति कार्यालय पहुंचे। कुलपति से काला फीता बांधने की गुजारिश की। इस पर कुलपति डॉक्टर विपिन पुरी ने खुद को प्रशासनिक अधिकारी बताया, लिहाजा काला फीता बांधने में असमर्थता जाहिर की। कुलपति ने कहा कि हम डॉक्टरों की मांग को लगातार जो है उच्च अधिकारियों तक पहुंचा रहे हैं। फिर से मसले को उच्च अधिकारियों के समक्ष रखूंगा, मजबूत पैरवी करूंगा। इसके बाद संघ के पदाधिकारी कलाम सेंटर में जुटे। बड़ी संख्या में डॉक्टरों ने एकत्र होकर ताकत दिखाई। डॉक्टर के के सिंह व डॉक्टर संतोष कुमार ने कहा कि KGMU अधिनियम व परिनियमावली में सरकार ने प्रावधान किया कि पीजीआई की सेवा शर्तें KGMU में लागू होंगी। इसके बावजूद प्रशासनिक उदासीनता जारी है। अफसरों के उदासीन रवैये की वजह से KGMU के डॉक्टरों को पीजीआई के समान वेतन भत्ते व ग्रेजुएटी जैसे सेवानिवृत्ति लाभ नहीं मिल पा रहे हैं। तो यहाँ पे आगे भी देखिए कि ओपीडी सेवा ठप करने की चेतावनी यहाँ पे दी गई है। डॉक्टर के के सिंह ने बताया कि मांगे पूरी न होने तक आंदोलन जारी रहेगा। फिलहाल पाँच सितंबर तक काला फीता बांधकर आंदोलन करेंगे। सात सितंबर को शिक्षक संघ की आम सभा होगी, इसमें आगे की रणनीति तय की जाएगी। उन्होंने बताया कि ओपीडी समेत दूसरे कामकाज यहाँ पे ठप कर सकते हैं। तो यह दूसरी बड़ी खबर बहुत ही ज़बरदस्त निकल के आ रही है। और इसी तरह से दोस्तों यहाँ पे देखिए अमर उजाला ई पेपर में भी दोस्तों यह अपडेट निकल के आ रही है। देखिए KGMU के डॉक्टरों ने शुरू किया आंदोलन, माई सीपी माई सिटी रिपोर्टर। कई साल बाद KGMU के डॉक्टर एक बार फिर आंदोलन की राय पर हैं। यहाँ के शिक्षकों ने सातवें वेतनमान के हिसाब से संशोधित पे मैट्रिक्स की मांग को लेकर सोमवार से काला फीता बांधकर काम करने की शुरुआत की। डॉक्टरों के अनुसार शासन से इसका आदेश जारी हुए दो साल बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक इसका भुगतान नहीं मिला है। बाकी यहाँ पे देखिए KGMU शिक्षक संघ के महासचिव डॉक्टर संतोष ने कुलपति से भी काला फीता बांधने का अनुरोध यहाँ पे किया है। आप लोग देख भी सकते हैं।
इसके साथ ही वेतन को लेकर 5 सितंबर के बाद ठप करेंगे ओपीडी, काला फीता बांधकर किया काम। तो यह दूसरी अपडेट है। इसके साथ ही दोस्तों तीसरी बड़ी खबर जो है उत्तराखंड से निकल के आ रही है। उससे पहले बता दें दोस्तों SGPGI में, जी हाँ दोस्तों, SGPGI में 2142 पदों पर वैकेंसी आ रही है, जिसका फुल वीडियो दोस्तों चैनल पर अपलोड कर दिया गया है, जाके देख लो। जी हाँ, SGPGI में दोस्तों बहुत सारी पोजीशन पर nursing officer, technician, paramedical staff, pharmacist के लिए परमानेंट भर्ती है। 2142 पदों पर दोस्तों ऑर्डर यहाँ पे जारी कर दिया गया है। उसकी सारी इन्फॉर्मेशन आज की डेट में दोस्तों चैनल पर वीडियो अपलोड किया गया है, जाके देख लो। चलिए दोस्तों तीसरी बड़ी खबर देखते हैं। देखिए दोस्तों तीसरी बड़ी खबर देहरादून सिटी उत्तराखंड से निकल के आ रही है। 30 अगस्त यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हैं, जिसमें दोस्तों ये बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। महानिदेशालय का घेराव करेंगे diploma pharmacist Uttarakhand. Diploma pharmacist association ने लंबित मांगों पर वार्ता के लिए समय न देने पर आंदोलन का ऐलान किया है। एसोसिएशन का कहना है कि स्वास्थ्य विभाग फार्मासिस्टों की समस्याओं पर गंभीर है, जिससे 31 अगस्त को महानिदेशालय का घेराव कर प्रदर्शन किया जाएगा। एसोसिएशन के प्रदेश महामंत्री आर एस येरी ने कहा कि फार्मासिस्ट की मांगों को समाधान के लिए एसोसिएशन ने बैठक बुलाने का आग्रह किया था, लेकिन अभी तक विभाग की ओर से बैठक का समय तय नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि 30 अगस्त तक बैठक नहीं बुलाई जाती है तो 31 अगस्त को स्वास्थ्य महानिदेशालय का घेराव किया जाएगा, साथ ही आंदोलन का निर्णय लेंगे। तो यह देखिए दोस्तों लास्ट और आखिरी बड़ी खबर है। तो दोस्तों कैसा लगा अपडेट जरूर बताइएगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।